नमस्कार दोस्तों, know about investment चैनल में आपका फिर से एक बार स्वागत है। फ्रेंड्स, आज का ये वीडियो थोड़ा सा अलग होने वाला है क्योंकि इस वीडियो के अंदर हम लोग एक LIC की पॉलिसी के बारे में डिस्कस करेंगे और क्यों इस पॉलिसी के बारे में मैं डिस्कस कर रहा हूँ ये भी मैं आपको आगे चलकर बताऊँगा। तो उससे पहले आपसे एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन आइकन को प्रेस कर दीजिए। तो फ्रेंड्स, पॉलिसी का नाम है जीवन लाभ और इसका जो टेबल नंबर है वो है 936 यानी कि 936, ठीक है, 936 वाला ये टेबल है और जो पॉलिसी का नाम है ये है जीवन लाभ। तो आप में से कई लोग सोचेंगे कि जीवन लाभ पॉलिसी कैसा है, तो मैं आपको बता दूं, अभी अगर आप करंट सिचुएशन की बात करें तो मैं जब ये वीडियो बना रहा हूँ 21 अगस्त 2020 को, तो इस डेट में अगर आप पूछे तो 25 साल के टर्म के दौरान जितने भी पॉलिसी अभी LIC में है तो उनमें से मुझे जो लगता है, मैं जितना समझ पाया हूँ तो मेरे हिसाब से बात करें तो LIC की जीवन लाभ best पॉलिसी है 25 साल के टर्म के लिए, ठीक है। तो यहाँ पर क्या कुछ फैसिलिटीज़ है जो आपको मिलेगी, तो यहाँ पर आप सबसे पहले देख पाएंगे जो यहाँ पर मैंने एग्जांपल के लिए एक एज लिया हुआ है, जो एज है यहाँ पर 30 इयर्स का, ठीक है। तो 30 साल की उम्र का अगर कोई व्यक्ति यहाँ पर LIC Jeevan labh में पॉलिसी ख़रीदता है तो, और अगर वो कम से कम 10 लाख की सम इंश्योर्ड लेता है, यहाँ पर आप 2 लाख से सम इंश्योर्ड ले सकते हैं, ठीक है जी। 2 लाख से आप जो पॉलिसी का सम इंश्योर्ड है वो आप यहाँ पर से ले सकते हैं, खरीद सकते हैं। मैंने यहाँ पर एग्जांपल के लिए यहाँ पर 10 लाख का सम इंश्योर्ड लिया हुआ है और टर्म जो है वो यहाँ पर आपको 3 टर्म अवेलेबल मिलेंगी, ठीक है। जीवन लाभ पॉलिसी में आपको 3 जो टर्म्स है वो अवेलेबल मिलेगी। एक है 25 साल का टर्म, दूसरा है 21 साल का टर्म और तीसरा है 16 साल का टर्म, ठीक है। अगर आप 25 साल का टर्म यहाँ पर लेते हैं उसके लिए आपको पीपीटी जो प्रीमियम पेइंग टर्म है वो होगा 16 साल का, यानी कि आपको 25 साल के टर्म के लिए आपको सिर्फ 16 साल ही प्रीमियम भरने होंगे। अगर आप यहाँ पर 21 साल वाला लेते हैं तो आपको 15 साल प्रीमियम देने होंगे और अगर आप 16 साल का टर्म लेते हैं तो आपको 10 साल प्रीमियम देने होंगे। तो अगर आप रिटर्न्स की रिटर्न की बात करें तो 25 साल में रिटर्न सबसे ज़्यादा मिलता है, तो इसलिए मैंने यहाँ पर 30 साल की उम्र के व्यक्ति के लिए 25 साल का टर्म यहाँ पर एग्जाम्पल के लिए लिया हुआ है। तो यहाँ पर अगर आप 30 साल का कोई व्यक्ति 25 साल का टर्म लेता है, पीपीटी यानी कि प्रीमियम पेइंग टर्म उसको पड़ता है 16 साल का, ठीक है, 16 साल का प्रीमियम पेइंग टर्म उसको पड़ता है। और जो प्रीमियम उसको देने होंगे वो कितने देने होंगे, फर्स्ट ईयर प्रीमियम यानी कि पहले साल आपको जो प्रीमियम देने होंगे। अगर आप ईयरली मोड पे यानी कि साल में एक बार ही आप प्रीमियम भरेंगे तो आपको यहाँ पर जो प्रीमियम देने होंगे वो देने होंगे forty seven thousand five hundred and fourteen rupees, ठीक है।
सैंतालीस हज़ार पाँच सौ चौदह रुपया यहाँ पर आपको एक बार साल में अगर आप एक बार प्रीमियम भरना चाहते हैं तो पहले साल आपको ये प्रीमियम देना होगा। उसी के बाद अगर आप ईयरली मोड पे लेते हैं तो दूसरे साल आपका प्रीमियम जो है वो थोड़ा कम होकर हो जाएगा कितना, forty six thousand four hundred and ninety one rupees, ठीक है। तो प्रीमियम यहाँ पर आप देख पाएंगे थोड़ा सा कम होता है क्योंकि पहले साल आपको ज़्यादा जीएसटी यहाँ पर पे करना होता है, तो जीएसटी कम होता है दूसरे साल, ठीक है। अगर आप मंथली मोड पे लेंगे तो यहाँ पर मंथली मैं यहाँ पर आपको दिखाऊंगा चार हज़ार रुपया महीना आपको यहाँ पर पड़ेगा। हर महीना चार हज़ार रुपया अगर आप यहाँ पर प्रीमियम देते हैं तो आपको दस लाख का कवरेज मिलेगा LIC की ओर से। जीवन लाभ जो पॉलिसी है उस पॉलिसी के अंदर टेबल नंबर नौ सौ छत्तीस में आपको ये मिलेगा। तो ये सारा कुछ तो हो गया आपका प्रीमियम कितना देना होगा अगर आप मंथली और ईयरली मोड में देखें। बाकी यहाँ पर आप और भी दो तीन मोड है जो है चार टोटल मोड है, ईयरली, हाफ ईयरली, क्वार्टरली, यानी कि तीन महीने में एक बार, छः महीने में एक बार, साल में एक बार और महीने में एक बार, ठीक है। तो चार मोड यहाँ पर अवेलेबल है। लेकिन मंथली मोड में अगर आप लेते हैं तो आपको आप हैंड टू हैंड डायरेक्टली जाकर आप ये प्रीमियम पे नहीं कर पाएंगे। इसके लिए आपको अपने बैंक से जो मैंडेट है वो करवाना होगा, उसको नेच मैंडेट कहते हैं, तो वो करवाना होगा और हर महीने आपके अकाउंट से ये जो अमाउंट है वो डिडक्ट होता जाएगा। तो रिटर्न कैसा मिलेगा, तो रिटर्न की बात करें तो कुछ लोग यहाँ पर सोचेंगे कि LIC में जो रिटर्न यहाँ पर पॉलिसी खरीदते वक्त बोलते हैं तो वो नहीं मिलता। तो हाँ, हो सकता है ये बात मैं पूरी तरह से यहाँ पर इससे डिसएग्री नहीं करूँगा, क्योंकि जब आपको कोई एजेंट कहता है, पॉलिसी समझाता है, तब हो सकता है जो बोनस रेट हो तो वो उस बोनस रेट के अकॉर्डिंग कैलकुलेट करके आपको एक रिटर्न बताता है। तो अगर आप यहाँ पर बात करें तो अभी अगर करंट सिचुएशन की बात करें तो अगर आप 10 लाख का सम इंश्योर्ड लेते हैं और आपको अगर आप 25 साल का टर्म लेते हैं, 2020 की मैं यहाँ पर बात कर रहा हूँ, ठीक है। आप हो सकता है बाद में ये वीडियो देखें बोनस रेट्स में चेंजेस आ जाए तो हो सकता है ये रिटर्न थोड़ा सा अलग हो सकता है। तो यहाँ पर अगर आपको जो बोनस मिलेगा वो कितना मिलेगा, लगभग लगभग बारह लाख पचास हज़ार आपको बोनस मिलेगा। उसके साथ साथ आपको फाइनल एडिशनल बोनस भी मिलता है, तो वो वो कितना मिलेगा, चार लाख पचास हज़ार आपका सम इंश्योर्ड बोनस और फाइनल एडिशनल बोनस मिलकर जो आपको मैच्योरिटी में जो अमाउंट मिलेगा, तो ये मैच्योरिटी अमाउंट आप अप्रोक्सीमेट समझ लीजिए, ठीक है। तो बोनस रेट में थोड़ा बहुत चेंजेस भी आते आते जाते रहते हैं, तो लेकिन LIC के बोनस में ऐसा नहीं कि एकदम से धड़ाम से बहुत ज़्यादा बोनस रेट यहाँ पर डिक्रीज़ हो जाएगा, तो ऐसा नहीं होगा। तो मतलब बहुत ज़्यादा यहाँ पर चेंजेस नहीं आएंगे, हो सकता है थोड़ा बहुत चेंजेस आ सकता है। ऐसा नहीं कि बोनस रेट हमेशा नीचे ही जाते हैं, ऊपर भी जा सकता है, ऐसा कुछ भी नहीं। इंटरेस्ट रेट भी कम हो रहा है तो बोनस रेट कम हो सकता है, लेकिन अगर आप बात करें तो ये बोनस रेट कुछ ख़राब नहीं है, बेहतरीन बोनस रेट है। LIC की बोनस रेट बेहतरीन है, ठीक है। बाकी के मुकाबले आप अगर LIC की बोनस रेट देखें तो बोनस रेट में आपको एक स्टेबिलिटी दिखेगी और अच्छी बोनस रेट आपको LIC की पॉलिसी में देखने को मिलेगी। तो जीवन लाभ में भी आपको अच्छी बोनस रेट मिलेगी, उसी के साथ साथ आपको फाइनल एडिशनल बोनस यहाँ पर मिलता है, वो मिलाकर आपको टोटल सत्ताईस लाख रुपया यहाँ पर मैच्योरिटी में अप्रोक्सीमेट मिलेगा। ये मैच्योरिटी अमाउंट अप्रोक्सीमेट मैं बार बार इसलिए कह रहा हूँ कि थोड़ा बहुत चेंजेस आ सकते हैं।
ठीक है। तो आप जब खरीदने जाए पॉलिसी तो आप अपने एजेंट्स के साथ अच्छी तरह से डिस्कस कर ले इसके बारे में कि कितना मैच्योरिटी में मिलेगा। तो अप्रोक्सीमेट जो मैच्योरिटी में आपको मिलेगा वो लगभग 27 लाख के आसपास मिलेगा। और आप टोटल जो प्रीमियम भर रहे हैं वो कितना हुआ, 16 साल में सात लाख चवालीस हज़ार आठ सौ उन्नासी रुपया, यानी कि साढ़े सात लाख के आसपास भरकर आपको मिल रहा है लगभग 27 लाख रुपए के आसपास। तो ये हुआ जीवन लाभ पॉलिसी। इसके साथ साथ इसके कुछ बेनिफिट्स भी है जो आप लेते हैं। तो टर्म राइडर अगर आप लेते हैं तो उसके लिए आपको अलग से यहाँ पर प्रीमियम देने होंगे। टर्म राइडर होता है यहाँ पर क्रिटिकल इलनेस का एक राइडर होता है, तो गंभीर बीमारी के चलते आपको यहाँ पर प्रीमियम में छूट मिलती है, तो उसका भी राइडर होता है। तो वो आप अपने एजेंट के साथ डिस्कस कर ले पॉलिसी खरीदते वक्त। और इसी के साथ साथ आपको यहाँ पर बाय डिफ़ॉल्ट जो डबल एक्सीडेंटल बेनिफिट होता है वो मिलता है। फॉर किसी कारण से अगर व्यक्ति की जो जिसने पॉलिसी खरीदी उसकी अगर एक्सीडेंटल डेथ होती है तो उसको सम इंश्योर्ड का जो है उसका डबल मिलता है। अगर 10 लाख का पॉलिसी लेता है तो उसको 10 लाख मिलता है और नॉर्मल डेथ में उसको सम इंश्योर्ड पूरा मिलता है, ठीक है। तो ये तो हो गया LIC की जीवन लाभ पॉलिसी के बारे में डिस्कशन। और इसके साथ साथ आपको लोन और सरेंडर की फैसिलिटी भी यहाँ पर मिलती है। और आपको एक चीज़ बता दूं फ्रेंड्स, LIC में आपको 30 दिनों का ग्रेस पीरियड मिलता है। तो जो लोग सोचते हैं प्रीमियम ले देर करके प्रीमियम भरते हैं तो उनको मैं बता दूं, कभी भी प्रीमियम भरने में देरी मत कीजिए, क्योंकि आपका जब डीओसी डेट यानी कि डेट ऑफ कमेंसमेंट डेट रहता है उसके 30 दिन तक आपको ग्रेस पीरियड मिलता है, ठीक है। तो उस 30 दिन के भीतर भीतर आपको आपका जो पॉलिसी का जो प्रीमियम है वो हमेशा भरना होता है। तो वो डेट आप कभी भी मत चूकिए, डेट के आसपास ही आपके जो प्रीमियम का जब आपको देने होंगे उस डेट के आसपास ही हमेशा प्रीमियम भरने की चेष्टा करें। कभी भी प्रीमियम भरने में, इंश्योरेंस प्रीमियम भरने में देरी मत कीजिए, इससे हो सकता है आपको जो आपका क्लेम है वो रिजेक्ट हो जाए, ठीक है। तो ये गलती आपको कभी नहीं करनी। वीडियो कैसा लगा आप ज़रूर से कमेंट करके बताइए। थोड़ा सा नया ये वीडियो है तो मेनली मैं इस चैनल के ऊपर स्टॉक्स, म्यूचुअल फंड के रिगार्डिंग वीडियो बनाता हूँ। तो आज का ये वीडियो थोड़ा सा नया है, तो बहुत से लोग हैं जो यहाँ पर LIC की पॉलिसी का इंपॉर्टेंस जो है इसको भूल रहे हैं और मतलब पहले ये सारा कुछ नहीं करके आ, मतलब एग्रेसिव होकर स्टॉक मार्केट में आ रहे हैं। तो उनसे मैं दरखास्त करना चाहूँगा, आप अपने लिए बेहतरीन इंश्योरेंस पॉलिसी अपने पास ज़रूर से रखिए, एफडी भी करवाए, पीपीएफ भी करवाए, अपने पास आरडी भी अपने लिए करवाए, अपने लिए सॉवरेन गोल्ड बॉन्ड फंड भी आप अपने लिए चूज़ करें, हेल्थ इंश्योरेंस भी ले। सारा कुछ लेने के बाद, सब कुछ सिक्योर करने के बाद ही आप रिस्क की जगह यानी कि इक्विटी में आने की चेष्टा करें। आई होप फ्रेंड्स वीडियो आपको अच्छा लगा। अगर वीडियो ज़रा सा भी अच्छा लगा तो एक लाइक ज़रूर करना, बेकार लगे तो डिसलाइक कीजिए। और अगर आपको LIC की इस पॉलिसी के रिगार्डिंग कुछ भी जानकारी चाहिए तो आप कमेंट कीजिए, मैं उसके ऊपर आंसर ज़रूर दूंगा। थैंक यू फ्रेंड्स, जय हिंद।